जो विद्यार्थी इसरो का इंतज़ार कर रहे थे कि इसरो जो है कब वैकेंसी निकालने वाली है, इसरो ने इसरो कंपनी के द्वारा जो है S A C technician B की तरफ से जो है रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट टेक्नीशियन बी की तरफ से जो है वैकेंसी निकाल दी गई है। आपके अपने यूट्यूब चैनल RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। I S R O ISRO की तरफ से वैकेंसियां निकाल दी गई हैं। यह जो है ITI छात्रों के लिए सुनहरा अवसर है और क्या कहते हैं डिप्लोमा छात्रों के लिए भी सुनहरा अवसर है। वीडियो की पूरी डिटेल्स इस वीडियो में देखने वाले हैं। इसके नोटिफिकेशन में कौन-कौन से ट्रेड के लोग और कौन-कौन लोग इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं, पूरी डिटेल्स इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो को स्किप मत करिएगा, तभी आपको जो है समझ में आने वाला है। Full Notification इसके वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं। यह जो है Indian research Indian space research organisation की तरफ से जो है स्पेस की तरफ से I S R O की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। अगर सेंटर की बात करते तो application centre Ahmedabad are invited are invited candidate जो है अहमदाबाद के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई है। इसमें permanent basis on the permanent basis पे यह वैकेंसियाँ निकाली गई हैं। अगर इम्पोर्टेंट डेट की अगर हम बात करते हैं तो यह फॉर्म जो है एक अगस्त से ही फॉर्म आवेदन होना स्टार्ट हो गया और इसकी लास्ट डेट जो है 28 अगस्त तक, 21 अगस्त सॉरी 21 अगस्त तक इसकी लास्ट डेट है। चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखते हैं कि इसमें क्या-क्या क्राइटेरिया दिया गया है कि किस प्रकार से आपको जो है कौन-कौन से ट्रेड ट्रेड के लोग इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं। यह अगर हम इसमें बात करते हैं तो यह जो है अंतरिक्ष उपयोग केंद्र सैंक अहमदाबाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की तरफ से जो है अहमदाबाद वालों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अहमदाबाद प्लांट के लिए जो अहमदाबाद में इसरो है वहाँ के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अंतरिक्ष विकास के अग्रिम केंद्रों में से एक है। यह क्या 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 कहते हैं जो इसरो की ये अहमदाबाद में जो प्लांट है वो अग्रिम कई प्लांटों में से एक है। सैनिक राष्ट्रीय विकास हेतु इसरो के संचार नेविगेशन और रिमोट सेंसिंग एवं ग्रही मिशन के लिए अंतरिक्ष वाहित यात्राओं की यंत्रों की डिजाइन और विकास तथा राष्ट्रीय विकास के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का प्रचालन करता है। अब हम इसकी बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से अंतरिक्ष उपयोग केंद्र पात्र अभ्यर्थियों के लिए निम्नलिखित पदों पर आवेदन। इसमें कौन-कौन से ट्रेड के लोग हम इसमें बात करने वाले हैं।
इसमें दिया गया है हमारा जो है, इसमें पोस्ट का नाम है, ये पोस्ट कोड है। पोस्ट कोड दिया गया रिक्त पदों एवं आरक्षण व्यवहार, इसमें number of vacancies and relations details, इसमें जो है किस पोस्ट के लिए, किस ट्रेड के लिए कितनी वैकेंसी निकाली गई है और किस कैटेगरी में जो है कितनी सीटें निकाली गई हैं। अनिवार्य योग्यता, इसमें क्वालिफिकेशन भी बताएंगे। देखिए पोस्ट कोड एक में दिया गया है टेक्नीशियन बी में फिटर के लिए, फिटर के लिए टोटल चार पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अनुसूचित जनजाति के लिए के लिए एक, इसमें जनरल के लिए जो है दो पोस्ट निकाली गई और ओबीसी के लिए एक पोस्ट, एसटी के लिए एक पोस्ट निकाली गई है। इसमें उपयुक्त पदों में से एक एक पद E S E A S S के लिए चिन्हित की गई है, ई एस एम के लिए जो है चिन्हित की गई है। इसमें योग्यता की बात करते हैं, matric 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 S S C S C L tenth standard part plus I T I N A T N A C national trade certificate की तरफ से जो है आपके पास फिटर का जो है ट्रेड सर्टिफिकेट भी होना अनिवार्य, ट्रेड सर्टिफिकेट और मार्कशीट भी होना अनिवार्य है। जो है टेक्नीशियन बी के लिए जो फिटर के लिए वैकेंसी निकाली गई, इसमें टोटल चार पोस्टें के लिए वैकेंसी निकाली गई है। यह कक्षा टेंथ पास आउट कैंडिडेट और आईटीआई पास आउट कैंडिडेट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेक्नीशियन बी में मशीनिस्ट की। जो मशीनिस्ट की कुल पोस्टों की निकाली गई, इसमें एक पोस्ट निकाली गई, वो भी ओबीसी के लिए एक पोस्ट निकाली गई। इसमें भी जो है आपके पास जो है matric high school pass out plus ITI plus NAT NTC national trade certificate, आपके पास जो है मशीनिस्ट का ट्रेड सर्टिफिकेट भी होना अनिवार्य है। इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर बात करते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स पोस्ट कोड तीन में दिया गया है इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन बी में। इसमें जनरल के लिए पाँच पोस्ट है, टोटल पंद्रह पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जनरल के लिए पाँच है, ओबीसी के लिए पाँच है, एसटी के लिए तीन, ईडब्ल्यूएस के लिए दो पदों के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई। इसमें भी जो है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए और क्या कहते हैं उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स की जो है मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। क्लास टेंथ की भी मार्कशीट होना अनिवार्य है। अब हम बात करते हैं टेक्नीशियन पोस्ट कोड फोर में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए इसमें टोटल पाँच पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई। जनरल के लिए दो, ओबीसी के लिए दो, एसटी के लिए एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई। इसमें भी क्या कहते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कक्षा tenth out tenth pass out candidate होना चाहिए, उसके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो है मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए।
अब हम बात करते हैं पोस्ट कोड पाँच में टेक्नीशियन आई सी टी एस या I T E S M में जो वैकेंसी निकाली गई, इसमें जो है टोटल पाँच पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जनरल के लिए दो, ओबीसी के लिए एक, एसटी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई। यहाँ भी क्या कहते हैं, कक्षा टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए। इसमें information and communication technology, system maintenance, information technology, electronic system maintenance, इतने ट्रेडों की जो है के लिए इसमें पोस्ट में वैकेंसी निकाली गई। इतने ट्रेड के पास आपके पास जो है मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। पोस्ट कोड सिक्स में निकाली गई है। इसमें इलेक्ट्रीशियन के लिए टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन के लिए बी में पोस्ट में के लिए निकाली गई। टोटल एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है, वो भी ओबीसी के सीट के लिए है। यहाँ भी आपके पास इलेक्ट्रीशियन की मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए, बंदा जो है टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम जो है आगे हम बात करते हैं ड्राफ्टमैन मैकेनिकल। जो ड्राफ्टमैन बी मैकेनिकल के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है, इसमें जो है टोटल एक पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई। इसका पोस्ट कोड सात है। यह भी जनरल के लिए एक पोस्ट के लिए निकाली गई। यहाँ पर भी जो है कक्षा टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, वो भी टेंथ स्टैंडर्ड लेवल से जो है पास आउट होना चाहिए। ड्राफ्टमैन मैकेनिक की उसके बाद मार्कशीट आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। टेक्नीशियन भी केमिकल के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है, इसमें जनरल के लिए एक पोस्ट है। इसमें भी क्या कहते हैं लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट के लिए जो उसके पास जो है मार्कशीट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। और भी क्या कहते हैं कक्षा टेंथ पास आउट होना चाहिए, वो भी स्टैंडर्ड लेवल से। अब हम बात करते हैं टर्नर ट्रेड की। इसमें टर्नर ट्रेड के लिए जो टेक्नीशियन बी में टर्नर ट्रेड के लिए एक पोस्ट निकाली गई, वो भी जनरल के लिए। इसमें भी क्या कहते हैं कक्षा टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए और टर्नर ट्रेड से उसके बाद आईटीआई का सर्टिफिकेट मार्कशीट होना चाहिए। रेफ्रिजरेशन, अब हम बात करते हैं पोस्ट कोड टेन में रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग के लिए जो ट्रेड है उसके लिए पोस्ट निकाली गई, एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई, वो भी जनरल के लिए निकाली गई है। उसके बाद क्या कहते हैं कक्षा टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, वो भी स्टैंडर्ड रेट स्टैंडर्ड लेवल से। Mechanical mechanic refrigeration and air condition के उसके पास जो आईटीआई का ट्रेड है उसकी जो है मार्कशीट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। अब हम आगे बात करते हैं।
अब हम इसमें बात करने वाले pay and allowance and age criteria, आय और भत्ते एवं आयु मापदंड में जो आयु में और जो कितनी पेमेंट प्रोवाइड की जाएगी उसकी बात करते हैं। तो इसमें स्तर लेवल तीन से लेवल तीन से सैलरी प्रोवाइड की जाए इक्कीस हज़ार सात से सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक इसमें सैलरी प्रोवाइड की जाने वाली। अगर एज लिमिट की बात करते हैं तो एक आठ दो हज़ार तेईस को आयु सीमा जो है अट्ठारह से पैंतीस ईयर्स जो है होना चाहिए। अट्ठारह से पैंतीस ईयर की होंगे तभी आप जो है इस फॉर्म को फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसमें और की बात करती है पद कोड जो पोस्ट कोड है वो एक से दस के लिए दिया गया है। और इसमें बात करते हैं, वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। इसमें जो आपके पास जो छूट दी जाने वाली है, इसमें आरक्षित पदों के सामने दी गई इन श्रेणियों के लिए उपयुक्त आयु सीमा में जनरल ओबीसी के विद्यार्थियों के लिए जो है पाँच साल की छूट दी जाने वाली है। इसमें जो है पाँच साल की छूट तथा सॉरी यहाँ पर जो एस सी एस टी के लिए जो छूट दी जाने वाली है उसके लिए पाँच साल की दी गई है। और क्या कहते हैं जो ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर तीन साल की छूट दी जानी है। भूतपूर्व सैनिक, मानक दिव्यांग व्यक्ति, केंद्रीय सरकारी सेवक, सेवक सराहनीय खिलाड़ी आदि भारतीय भारत सरकार के आदेशानुसार ऊपरी सीमा आयु में भी छूट प्रदान की जाए। जो इनमें क्या कहते हैं भूतपूर्व सैनिक है, मानक दिव्यांग है, व्यक्ति केंद्रीय सहकारी सेवक, सराहनीय खिलाड़ी हैं, उनको भी जो है सरकार के द्वारा जो है इसमें भी छूट दी जाने वाली है। अब हम इसमें बात करते हैं चयन प्रक्रिया के। इसमें कि चयन प्रक्रिया जो रिटन एग्जाम सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करते हैं तो इसमें किस प्रकार से जो है सिलेक्शन होगा। ये जो है टेक्नीशियन बी के लिए ड्राफ्टमैन बी और इसमें जो है written test and skill test. पहले आपको जो है इसमें रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो इसमें लिखित परीक्षा सर्वप्रथम अस्सी परसेंट अस्सी बहुविकल्पी प्रश्नों जिसमें से प्रत्येक प्रश्न के एक उत्तर सही अंक होंगे। जो प्रश्न दिए जाएंगे इसमें प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर एक अंक होंगे, एक अंक होंगे। अस्सी क्वेश्चन जो है आपको पूछे जाएंगे। प्रत्येक साथ नब्बे मिनट की अवधि के लिए लिखित परीक्षा संचालित होगी। यह परीक्षा जो है नब्बे मिनट के लिए है। नब्बे मिनट के उसमें आपको समय दिया जाएगा। प्रत्येक गलत अंक के उत्तर पर जीरो पॉइंट थ्री थ्री अंक जो है काट लिए जाएंगे। अगर जो प्रत्येक गलत आंसर देगा उसका zero point three three percent जो इसका काट लिया जाएगा। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम पाठ्यचर्या पर आधारित होगा। जो पाठ्यक्रम है उसी पर आधारित और परीक्षा इस प्रकार से संचालित की जाएगी कि निर्धारित पाठ्यचर्या चार्य के विस्तार एवं गहराई की सम, को सम्मिलित करते हुए अभ्यर्थियों को सैद्धांतिक एवं प्रायोगिक ज्ञान की परीक्षा किया जाएगी। इसमें क्या कहते हैं, आपको जो है नब्बे क्वेश्चन जो पूछ अस्सी क्वेश्चन जो पूछे जाने वाले उसमें ट्रेड से रिलेटेड भी क्वेश्चन रहेंगे और अदर से भी रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। अगर स्किल टेस्ट की बात करते हैं, कौशल परीक्षण की, इसमें स्किल टेस्ट के लिए आपको कब बुलाया जाएगा? लिखित परीक्षा में प्रदर्शन के आधार पर 1.5 अनुपात में के कम से कम 10 अभ्यर्थियों कौशल परीक्षा के लिए चयनित की जाएगी। इसमें क्या कहते हैं, वन एक अनुपात पाँच के अनुपात में जो है कम से कम दस अभ्यर्थियों को जो है चयन चयनित किया जाएगा। कौशल परीक्षा विशुद्ध रूप से गो नो गो के आधार पर होगी और कौशल परीक्षा प्राप्तांक चयन के लिए विचार में सम्मिलित विचार नहीं लिए जाएंगे। इसमें जो गो और नो के हिसाब से इसमें जो रेशियो दिया जाए वन पॉइंट फाइव के अनुसार ही जो है दस विद्यार्थियों का जो है चयन किया जाएगा। इस विद्यार्थी जो वन पॉइंट फाइव के रेशियो में जो विद्यार्थी आएंगे उन्हीं का जो है चयन किया जाएगा। अगर इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एप्लीकेशन जो फीस दी जाएगी कैटेगरी वाइज, इसमें जो है अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए जो है लिखित परीक्षा में बत्तीस अंक जो है अस्सी में से बत्तीस अंक रिटन टेस्ट में लाना अनिवार्य है। और क्या कहते हैं, कौशल परीक्षा में सौ मार्क्स में जो है पाँच पचास मार्क्स जो है लाना अनिवार्य है। जो लिखित परीक्षा होगी कि उसमें क्राइटेरिया की दी क्या दी गई उसके लिए है इसमें। और अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए केवल पदों पर आरक्षित होने पर जो है इसमें से क्या कहते हैं अस्सी अंक में से आपको चौबीस अंक लाने हैं और जो है कौशल जो स्किल टेस्ट होगा उसमें सौ में से चालीस अंक लाना अनिवार्य है। आगे हम इसमें बात करते हैं, इसमें तिथि की तो हमने बात कर ली है कि आपको कब से कब तक जो है आवेदन करना है। अगर आप सभी को विद्यार्थियों को वीडियो अच्छी लगी तो जो है RRCLASSES आपका जो है हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दिया जाएगा, वहां से भी जाकर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और लिंक जो फॉर्म आज से ही आवेदन, कल से ही आवेदन होना स्टार्ट हो गया, उसका भी लिंक दे दिया जाएगा, वहां से भी जाके आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। धन्यवाद।